सभी बैंकर मित्रों को मेरा नमस्कार जहां एक और UFBU ने आज मुख्य श्रामायुक्त के समक्ष होने वाली कारिवाही को मुख्य श्रामायुक्त को यह पत्र लिखकर टलवा दिया कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है IBA के ओफर पर हम खुश हैं और इसलिए हर्टाल वापिस भी ले ली है वहीं दूसरी ओर V-Bankers ने आज ही उच्च न्याले का दरवाजा खटखटा दिया V-Bankers ने अपनी याचिका में कहा है कि उसके द्वारा उठाए गए मुद्दों पर कोई जाँच नहीं हुई है दाखिल करने को कहा है उच्च न्याले द्वारा पारित आदेश की प्रती आपकी जानकारी के लिए दे रहे हैं जैसा हम पहले भी कह चुके हैं कि V-Bankers अपनी सोची समझी और पहले से निर्धारित रणीती को अमल में लाते हुए योजना बद्ध तरीके से समता और बराबरी की मनजल की तरफ अपने कदम बढ़ा रहा है उसकी सतर्क निगाहें राश्ट्रिय सतर पर IBA और UFBU के भीच नित घटित होने वाले एक एक घटना क्रम पर है और वह इन ही के आधार पर अपने कदम बढ़ा रहा है जहां UFBU ने मुख्य श्रामा युक्त को आज की मधिस्तता कारवाही को इस आधार पर स्थगित करने के लिए कहा है कि हर्ताल वापिसी से अब और योगिक अशान्ती को कोई खत्रा नहीं है IBA के रुक से वे संतुष्ट हैं वहीं V-Bankers ने आज याचिका के जरिये बैंक कर्मियों की ओर से यह संदेश दे दिया है कि जो कुछ IBA और UFBU के मध्य घटित हो रहा है उसमें बैंक कर्मी खुश नहीं है होली के बाद भी V-Bankers के एक और महत्वपूर्ण कदम की सूचना हम आपसे सांज़ा करेंगे इसी बीच V-Bankers के आंदोलन को विस्तार देने और इसमें अधिक से अधिक बैंक कर्मियों की भागीदारी शुनिस्चित करने के उद्देश से V-Bankers की टीम एपरेल माह के तूसरे हफ़ते में राष्ट्रिय अधिवेशन बुलाने और ऐसे नए लोगों को नेतरत्व देने के बारे में विचार कर रही है जो मोर्चे से अगवाई करना चाहते हैं आप धैले बनाए रखें अधिक से अधिक संख्या में V-Bankers से जुड़ें समता और बराबरी हासल करने के उद्देशिके प्रती आपकी निष्ठा, समर्थन और बहादूरी हमारे पत्प्रदर्शक हैं और हम आपकी आशाओं और अकांशाओं पर खड़ा उतरने के लिए दोस्तों अगर आपने अभी तक V-Bankers का Android Mobile App इंस्टॉल नहीं किया है तो तुरंत description box में दिये गए लिंक में जाकर डाउनलोड करें इस एप में आपको V-Bankers के सभी platform, social network, notification सही समय पर मिला करेंगी जो की verified है इसलिए तुरंत डाउनलोड करें और अपने सभी bankers मित्रों क WhatsApp पर शेयर करके V-Bankers से जोड़ें धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत